जय गुरुदेव। महर्षि वेद विज्ञान विश्वविद्यापीठ ज्योतिष विभाग द्वारा दैनिक वैदिकपंचांग प्रस्तुत करते हैं। आज दिनांक 12 अगस्त सन 2024 है। महर्षि संवत्सर 107 चल रहा है। विक्रम संवत 2081 के अंतर्गत दक्षिण अयन वर्षा ऋतु श्रावण मास शुक्ल पक्ष की आज अष्टमी तिथि चार बज के इक्यावन मिनट दिन पर्यंत रहेगी। तत्पश्चात नवमी तिथि शुरू होगी। आज दिन सोमवार है। आज स्वाति नक्षत्र पाँच बज के चवालीस मिनट प्रातः पर्यंत रहेगा। तत्पश्चात विशाखा नक्षत्र शुरू होगा। आज शुक्ल योग है दो बज के तैंतालीस मिनट दिन पर्यंत। तत्पश्चात ब्रह्मयोग शुरू होगा। आज विष्टिकरण है चार बज के सात मिनट दिन पर्यंत। तत्पश्चात बपकरण शुरू होगा। सूर्योदय का समय है पाँच बज के इकतीस मिनट प्रातः। सूर्यास्त का समय है छः बज के उनतीस मिनट सायं। राहु काल का समय है सात बज के तीस मिनट से शुरू होगा और नौ बजे प्रातः तक राहु काल रहेगा। विशेष में आज श्रावण सोमवार व्रत भी है। इसी क्रम में द्वादश राशियों का फल। सर्वप्रथम मेष राशि। इस समय अपनी ऊर्जा को एकत्रित करके दोबारा से नई नीतियां बनाने की जरूरत है। अपनी योजनाओं को क्रिया रूप देने के लिए भी उचित समय है। पैतृक संपत्ति संबंधी मामलों में आज कोई हल निकल सकता है। अपनी कार्यप्रणाली में बदलाव व्यवसाय के लिए सकारात्मक परिस्थितियां बनाएगा। कार्यस्थल पर किसी प्रकार की दिक्कत होने से पहले उसको शांतिपूर्ण हल करें। वृषभ राशि, आपका दृष्टिकोण आपकी लोकप्रियता के साथ साथ जनसंपर्क का दायरा भी बढ़ाएगा, जो कि भविष्य में काफ़ी लाभदायक साबित होगी। किसी भी प्रकार का उधारी लेने से पहले उससे बचना चाहिए, बहुत आवश्यक हो तभी लें। व्यापार में नए काम के प्रारंभ करने के समय अच्छा है और मिलजुल करके यदि आप कार्य करेंगे तो परिवारजनों का सहयोग भी मिलेगा, उन्नति होगी। मिथुन राशि, भावनाओं की बजाय दिमाग से काम लें। इससे आप अपने कार्यों के प्रति ज़्यादा काफ़ी अच्छी तरह निर्णय ले पाएंगे। विद्यार्थियों को भी किसी प्रोजेक्ट को पूरा करने से बेहतरीन मौका मिलेगा। व्यवसाय में पब्लिक डीलिंग से संबंधित कार्यों में अच्छी सफलता मिलेगी और उन्नति भी होगी आपकी। कर्क राशि, इस समय ग्रह स्थिति आपके पक्ष में बेहतरीन बनी हुई है, इनका उचित सम्मान करें। आप अपनी बुद्धिमत्ता द्वारा घर तथा व्यवसाय संबंधी समस्याओं को सुलझाने में सक्षम रहेंगे। विद्यार्थियों को भी शिक्षा संबंधी उचित परिणाम हासिल होंगे। परंतु किसी पारिवारिक सदस्य के वैवाहिक जीवन में कुछ समस्याएं आने से घर में तनाव का माहौल रह सकता है। कार्य क्षेत्र में ध्यान देने की जरूरत है। जब एक योजना बना करके आप काम करेंगे तो निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। सिंह राशि, कुछ विशेष लोगों के संपर्क में आने से आपकी विचार शैली में भी सकारात्मक परिवर्तन आएगा। अपने काम के प्रति बहुत अधिक जागरूक रहना और एकाग्रता रखना आपको निश्चित ही सफलता देगा।
साझेदारी के बिजनेस में पारदर्शिता रखना जरूरी है। जरा सी गलतफहमी संबंधों में दरार डाल सकती है। नौकरी पेशा लोग अकाउंट संबंधी काम बहुत ही सावधानी से करें। अपना दस्तावेज संभल कर रखें। कन्या राशि, अपनी दिनचर्या में उचित समन्वय बना रहेगा तथा सभी कार्य समय अनुसार व्यवस्थित भी होते जाएंगे। आर्थिक निवेश संबंधी मामलों में ज़्यादा ध्यान केंद्रित रखें। पारिवारिक मामलों में ज़्यादा हस्तक्षेप न करें। कार्य क्षेत्र में कोई भी डील या लेन देन के वक्त बहुत अधिक सावधानी बरतें। आपके साथ धोखा होने की भी आशंका है। किसी व्यवसायिक यात्रा का भी प्रोग्राम बन सकता है। तुला राशि, विद्यार्थियों को इंटरव्यू अथवा कैरियर संबंधी परीक्षा में सफलता मिलने की पूरी संभावना है, इसलिए अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित रखें। किसी धार्मिक प्रवृत्ति के व्यक्ति से मुलाकात आपकी विचारधारा में सकारात्मक परिवर्तन लाएगा। अपनी महत्वपूर्ण दस्तावेज संभाल करके रखें। व्यवसायिक नजरिए से गृह स्थिति आपके पक्ष में है। दैनिक आय में वृद्धि होगी। वृश्चिक राशि, आज आध्यात्मिक गतिविधियों के प्रति आपकी आस्था बढ़ने से अपनी अंदर सकारात्मक बदलाव महसूस करेंगे। कोई भी निर्णय लेने से पहले अच्छी तरह सोच विचार कर लें। परिस्थितियां आपके पक्ष में पूर्णतः अनुकूल हैं। घर के वरिष्ठ सदस्यों के मान सम्मान में किसी भी प्रकार की अवहेलना न करें। उनका आशीर्वाद आपके लिए बहुत ही सुखदायी रहेगा। आज मार्केटिंग संबंधी काम स्थगित रखें क्योंकि कुछ भी फायदा नहीं होने वाला है। बिजनेस में बदलाव संबंधी जो योजनाएं बन रही हैं, आज उन्हें ध्यान रखना जरूरी है। धनु राशि, स्थान परिवर्तन संबंधी अगर कोई योजना बन रही है तो उसे कार्य रूप में परिणत करने का उचित समय है। आपके संतुलित व्यवहार द्वारा शुभ अशुभ प्रत्येक परिस्थिति में उचित सामंजस्य बना रहेगा, जिससे आपके कार्यों को बेहतर रिजल्ट सामने आएंगे। किसी की गलत बात को गुस्से में बजाय सूझबूझ से सुलझाने का प्रयास करें। वर्तमान परिस्थितियों की वजह से व्यवसायिक गतिविधि का भी गंभीरता से मूल्यांकन करें। अपनी नीतियों में कुछ बदलाव लाने का भी प्रयास करना लाभदायक होगा। मकर राशि, स्थान परिवर्तन संबंधी अगर कोई योजना बन रही है तो उसे कार्य रूप में परिणत करने का उचित समय है। आपके संतुलित व्यवहार द्वारा शुभ अशुभ प्रत्येक परिस्थिति में उचित सामंजस्य बना रहेगा। वर्तमान परिस्थिति की वजह से व्यवसायिक गतिविधि गंभीरता से लें, लाभदायक साबित होंगी। कुंभ राशि, धार्मिक तथा आध्यात्मिक गतिविधियों के प्रति बढ़ रही आपकी आस्था से आपके दृष्टिकोण में भी सकारात्मक परिवर्तन आएगा। पिछले काफी समय से चल रही व्यस्तता से आज राहत मिलेगी। व्यवसायिक गतिविधियों में जो बदलाव किए हैं वो लाभदायक साबित होंगे, लेकिन मार्केटिंग संबंधी सभी कामों को स्थगित रखें। इस समय कोई फायदे की स्थिति नहीं बन रही है। मीन राशि, अचानक ही कोई रुकी हुई पेमेंट आने से अथवा कोई खास काम बन जाने से आप तनाव मुक्त महसूस करेंगे। सिर्फ दिल की बजाय दिमाग की आवाज़ को प्राथमिकता दें।
कोई निर्णय लेने में दिक्कत आए तो अपने महत्वपूर्ण कार्यों में किसी वरिष्ठ व्यक्ति की सलाह अवश्य लें। इस समय किसी भी तरह की यात्रा को सकारात्मक परिणाम नहीं मिलेंगे, बेहतर है कि स्थगित ही रखें। बिजनेस में महत्वपूर्ण ऑर्डर मिलेंगे। यह आज का दैनिक पंचांग द्वादश राशियों का फल। इसी के साथ अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय गुरुदेव, जय maharishi.